नमस्कार मित्रों, Basmati चावल को तो हम सभी ने खाया होगा। बेहतरीन खुशबू, लंबे लंबे ग्रेन्स और लाजवाब स्वाद। चलिए आइए आज इनके बारे में थोड़ा और जानते हैं। Basmati की जो ट्रेडिशनल वैरायटीज़ होती थी वो काफ़ी लंबी हुआ करती थी और उनमें लॉजिंग की समस्या हुआ करती थी। उनकी ड्यूरेशन भी बहुत ज़्यादा थी, 160 दिन, और उनका जो यील्ड होता था वो भी कम आता था, कुछ 2 टन्स पर हेक्टेयर। तो सिक्सटीज़ के दशक में डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन और आई ए आर आई के साइंटिस्ट ने ट्रेडिशनल वैरायटीज़ को हाई यील्डिंग वैरायटीज़ बनाने का काम आरंभ किया। इसके लिए इन ट्रेडिशनल Basmati varieties को हाई यील्डिंग ड्वार्फ varieties के साथ क्रॉस कराया गया। 20 साल की मेहनत के बाद 1989 में Basmati की पहली semi dwarf high yielding variety को डेवलप किया गया। उस वैरायटी का नाम था पूसा Basmati 1। एक बेहतरीन ब्लॉकबस्टर वैरायटी थी। फोटो पीरियड इनसेंसिटिव थी, हाई यील्डिंग थी, 6 से 7 टन पर हेक्टेयर की यील्ड देती थी। इसके जो ग्रेन्स थे वो बहुत लंबे पतले एरोमेटिक थे। कुकिंग टाइम बेहद कम लगता था इसमें और इसका जो मैच्योरिटी टाइम था वो भी कम था। 135 से 140 दिन में मैच्योर होने वाली ये वैरायटी सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करती थी Basmati चावल के एक्सपोर्ट में उस टाइम। 2007 तक इसने बहुत बढ़िया कंट्रीब्यूशन दिया है, बहुत ज़्यादा यूज़ की गई है ये वैरायटी। उसके बाद 2003 में एक और हमारी सुपरहिट वैरायटी आती है पूसा Basmati 1121 या पूसा सुगंधा 4 बोल सकते हैं, इसको रिलीज़ किया गया। इस वैरायटी का भी जो कर्नल इलोंगेशन रेशियो होता था कुकिंग के बाद बहुत ही एक्सेप्शनल था। ये 145 डेज में मैच्योर हो जाती है और इसका यील्ड भी अच्छा है, 4.5 टन्स पर हेक्टेयर देती है। उसके बाद 2013 में एक वैरायटी आई जिसका नाम था पूसा Basmati 1509। जो पूसा Basmati 1121 में जो भी प्रॉब्लम अब तक थी उन सारी वीकनेसेस को ये वैरायटी पूसा Basmati 1509 ख़त्म कर देती है। 115 से 120 दिन में मैच्योर होने वाली ये वैरायटी 5 टन पर हेक्टेयर का यील्ड देती है। नॉन लॉजिंग और नॉन शैटरिंग वैरायटी है। अब क्योंकि ये जल्दी मैच्योर हो जाती है तो ये 6 इरिगेशन सेव करती है। कुकिंग के बाद इसका जो लेंथ है वो भी 22 से 25 मिलीमीटर हो जाता है, बहुत बढ़िया। और मज़ेदार बात ये है कि इसका जो वॉल्यूम है 4 टाइम्स बढ़ जाता है कुकिंग के बाद। तो एक तरह से हम बोल सकते हैं कि हम बहुत ज़्यादा राइस कंज्यूम भी नहीं करेंगे। उसके बाद एक मज़ेदार वैरायटी आती है पूसा 1401। ये पूसा 1121 की इम्प्रूव वैरायटी है। तो हम देख सकते हैं कि किस तरह से हम पेडिग्री सिलेक्शन कर करके नई वैरायटीज़ बनाते जा रहे हैं। पेडिग्री सिलेक्शन के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो हमारी वीडियो देख सकते हैं। तो पूसा 1401 1121 के कंपैरिजन में बहुत ही बेहतरीन वैरायटी है जो अच्छी यील्ड देती है 5 टन्स पर हेक्टेयर की और कुकिंग एबिलिटी भी इसकी बेहतरीन है। 140 से 145 डेज में ये मैच्योर हो जाती है और लॉजिंग रेजिस्टेंट भी है। अब ये तीन varieties Pusa Basmati 1121, Pusa Basmati 1509 और पूसा Basmati 1401, ये तीनों Basmati की जो वैरायटीज़ हैं ये 90% एरिया ऑक्यूपाई करती हैं और Basmati rice एक्सपोर्ट में भी इनका कंट्रीब्यूशन 90% से ज़्यादा ही है। पर Basmati की इन तीन वैरायटीज़ में एक प्रॉब्लम आती है, बैक्टीरियल ब्लाइट की और दूसरा है ब्लास्ट। इन दोनों की समस्या बहुत ज़्यादा है। इसको डील करने के लिए 2003 में साइंटिस्ट ने डेवलप की तीन अलग वैरायटीज़। एक पूसा Basmati 1121 से डिराइव की, एक पूसा Basmati 1509 से डिराइव की, एक पूसा Basmati 1401 से डिराइव की। सो पूसा Basmati 1121 की जो नियर आइसोजेनिक लाइन थी उससे बनी हमारी वैरायटी पूसा Basmati 1885। वैसे ही पूसा Basmati 1509 से डिराइव की गई वैरायटी थी हमारी पूसा Basmati 1847 और पूसा Basmati 1401 से डिराइव की वैरायटी पूसा Basmati 1886। तो ये तीन varieties Pusa Basmati 1847, Pusa Basmati 1885 और पूसा Basmati 1886 इनको डेवलप किया गया और इनमें जीन्स इनकॉर्पोरेट की गई through marker assisted selection. Bacterial blight के resistant X A one three and X A two one और ब्लास्ट के लिए रेजिस्टेंस शो करने वाली जो जीन थी वो थी P I five four and P I two. इसी तरह से Basmati की और भी काफ़ी सारी वैरायटीज़ डेवलप की गई हैं जिनको अलग-अलग जगहों के लिए और अलग-अलग डिजीजेस से रेजिस्टेंस के लिए डेवलप किया गया है। आशा करते हैं आपको ये अच्छा लगा होगा। इसी तरह की और वीडियोस के लिए बने रहिए हमारे साथ।